Hello dear friends, welcome to our channel exam zone academy. आज की क्लास में दिल्ली सल्तनत जो पढ़ रहे थे उसकी क्लास जो होगी दिल्ली सल्तनत की क्लास नंबर सेकंड होगी, थर्ड होगी। कितनी होगी? क्लास नंबर थर्ड होगी। इससे पहले हम लोगों ने दो क्लासें कंप्लीट कर लिया है। आप लोगों ने नहीं देखा तो उन क्लासों को देखिए, then will be move this class, ठीक है, वॉच this class. तो आज की क्लास को है वो कंटिन्यू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आज की क्लास का, नई फारसी काव्य शैली सबक ए हिंदी अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता किसे माना जाता है? तो आप जानते हैं कि सबक ए हिंदी या खड़ी बोली या हिंदुस्तानी शैली का जो जन्मदाता माना जाता है वो अमीर खुसरो को माना जाता है। किसे माना जाता है? अमीर खुसरो को माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगले प्रश्न को देखते हैं कि अनुकूल परिस्थितियों मौजूद होने के बावजूद गुलाम वंश के शासक भारत में अपने साम्राज्य विस्तार नहीं कर पाए, इसका मुख्य कारण क्या था? आरंभ में उनकी सैन्य शक्ति कमजोर थी, ये तो गलत बात है। आरंभ में उनकी सैन्य शक्ति तो बहुत मजबूत थी, इसीलिए तो मोहम्मद गौरी जो थे, मोहम्मद गौरी था, हाँ, तो उसने क्या किया था, पृथ्वीराज चौहान, जयचंद है, तो ये सभी को उसने पराजित किया था, ठीक है। तो आप देख ले, मंगोल आक्रमण का भय था, ये बात तो सही है। भारत में उनकी संख्या नगण्य थी, ये भी बात गलत है। वे साम्राज्य विस्तार करना नहीं चाहते, ये भी बात गलत है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि मंगोल आक्रमण का भय था, ठीक है। तो option number B right answer हो जाएगा, option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो पूछा गया है, अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने सिकंदर सानी या द्वितीय सिकंदर की उपाधि धारण की थी? किसने द्वितीय सिकंदर की उपाधि धारण की थी? तो इल्तुतमिश थे, बलबन था, अलाउद्दीन खिलजी था, इनमें से कोई नहीं। तो कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था, जिसने क्या है सिकंदर ए सानी या द्वितीय सिकंदर की उपाधि धारण की थी। जबकि इल्तुतमिश की बात करोगे तो 1211 से लेकर के 1236 तक दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। बलबन जो है बारह सौ सड़सठ से छियासठ से लेकर के बारह सौ सत्तासी तक दिल्ली की गद्दी पर बैठा। बलबन जो था वो बलबनी वंश का था। किसका था? बलबनी वंश का शासक था। बलबन ने लौह और रक्त की नीति अपनाई थी, लौह और रक्त की रक्त की नीति अपनाई थी। बलबन ने ही भारत में नवरोज प्रथा को, जो ये नवरोज प्रथा होती उसको प्रारंभ किया था, ठीक है। और इसने नवरोज प्रथा के प्रारंभ किया था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सिक्कों पर खलीफा या नायब का खुदवाने वाला पहला प्रथम सुल्तान कौन था? तो खलीफा जो था, क्या हुआ था, सिक्कों पर खलीफा या नायब या खुदवाने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? वो था फिरोज तुगलक। कौन था? फिरोज तुगलक था। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? Option number C right answer हो जाएगा। गयासुद्दीन तुगलक जो था दिल्ली सल्त तुगलक वंश का प्रथम संस्थापक था। उसके बाद में मोहम्मद तुगलक, फिर फिरोज तुगलक। ठीक है, तो उसके बाद में अगला प्रश्न है, सैयद उस सलातीन की उपाधि किसने धारण की थी? तो सैयद उस सलातीन की उपाधि जो है वो फिरोज शाह तुगलक ने धारण की थी। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने धारण की थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे कुरान खा या कुरान का पाठ करने वाला कहा जाता है? तो कुरान खा हो, लाख बख्श हो या पीत लाल बख्श हो, जिसे लाख बख्श कहते हैं, लाखों का दान करने वाला, या सिपाह सालार की जो पदवी से अपने आप को संतुष्ट करता है, कुरान खा कहते, ये सभी कुतुबुद्दीन ऐबक को कहते। किसे कहते? कुतुबुद्दीन ऐबक को कहते। जबकि दासों के दास की बात करता है, अभी पीसीएस में ये प्रश्न पूछा गया था कि कौन सा गुलाम वंश का शासक है जिसे दासों का दास कहा जाता है? तो दासों का दास जो है वो इल्तुतमिश को कहा जाता। किसे कहा जाता? इल्तुतमिश को कहा जाता। इल्तुतमिश को दासों का दास क्यों कहा जाता है? इसका सबसे बड़ा जो रीजन है, आप जानते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक को मोहम्मद गौरी ने खरीदा था। ठीक है, मोहम्मद गौरी ने खरीदा था, जबकि मीना मार्केट से, कहां से? मीना मार्केट से खरीदा था। जबकि आप जानते हैं इल्तुतमिश को कुतुबुद्दीन ऐबक ने खरीदा था। इल्तुतमिश को खरीदना तो मोहम्मद गौरी चाहता था, लेकिन मोहम्मद गौरी जो था इस इसके पैसे बहुत ज्यादा बताए जा रहे थे, इस कारण से इसको खरीदता नहीं है। उसके बाद में इल्तुतमिश इसको क्या करता है, इसे पसंद करता और इसे खरीद लिया जाता, इसीलिए इसे दासों का दास कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस सल्तनत कालीन शासक को मिन्हाज ने हातिम ताई द्वितीय की संज्ञा दी थी? तो हातिम ताई जो द्वितीय की संज्ञा है वो किसे दी थी? वो कुतुबुद्दीन ऐबक को दी थी। किसने दी थी? किसको? कुतुबुद्दीन ऐबक को दी थी। 1206 से लेकर 1210 तक चौगान खेलते हुए बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। कुतुबुद्दीन का शासनकाल अभी आपका जो एनटीपीसी टायर वन का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था। उसमें पूछा गया था बलबन का शासनकाल कब से था, तो बारह से लेकर बारह सौ सत्तासी तक रहता है। इल्तुतमिश का 1211 से लेकर के 1236 तक रहता है।
उसके बाद में रुकनुद्दीन फिरोज शाह बैठता है, इससे इल्तुतमिश के पहले आराम शाह बैठता है। आराम शाह के बाद में आप जानते हैं रुकनुद्दीन फिरोज शाह बैठता। उसके बाद में दिल्ली की गद्दी पर जो 36 से 40 तक बैठती है वो रजिया सुल्तान, जो इल्तुतमिश की बेटी होती है। कुतुबुद्दीन ऐबक का जो दामाद था वो इल्तुतमिश था। कौन था? इल्तुतमिश था। ठीक है, तो उसके बाद में अगला प्रश्न है, ढाई दिन का अढ़ाई दिन का झोपड़ा जिसे कहा जाता है, जिसका अजमेर में निर्माण किसने करवाया था? तो इसका जो निर्माण है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक अपने शासनकाल में ही जो आपकी कुतुब मीनार है, कुतुब मीनार का भी कार्य, निर्माण का कार्य जो है, कुतुब मीनार की जो निर्माण का कार्य है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्टार्ट करवाया, जबकि इसको कंप्लीट जो करवाया था वो इल्तुतमिश ने। किसने? इल्तुतमिश ने। क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक की चौगान खेलते हुए, जिसे पोलो कहते हैं, चौगान खेलते हुए उसकी क्या हो गई थी, घोड़े से गिरकर मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अपने आप को यूसर का अभिशाप कहता था? तो यूसर का जो अभिशाप है वो किसे कहा जाता था? वो चंगेज खां को। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। जबकि सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह का भारत पर आक्रमण होता है। ठीक है, सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह का आक्रमण होता है। अगला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसे बगदाद के खलीफा ने मंसूर या स्वीकृत पत्र या माना स्वीकृत पत्र प्रदान किया था? तो आप जानते किसको प्रदान किया था, वो इल्तुतमिश को। इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। क्या वास्तविक संस्थापक माना जाता है? इल्तुतमिश ने ही जीतल का जीतल और टंका नामक चांदी के सिक्कों का प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न पूछा गया है, दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था जिसने दोआब के आर्थिक महत्व को समझा था? तो दोआब के आर्थिक महत्व को समझने वाला वो इल्तुतमिश था। कौन था? इल्तुतमिश था। Option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न पूछा गया है, दिल्ली की राजगद्दी पर अफगान शासकों के शासन का निम्नलिखित में से कौन एक सही कालक्रम है? सही कालक्रम कौन है अफगान शासकों का? अफगान शासक सबसे पहले था बहलोल लोदी। बहलोल लोदी के बाद दिल्ली की गद्दी पर सिकंदर शाह लोदी लोदी बैठता है। सिकंदर शाह लोदी के बाद में 1526 तक इब्राहिम लोदी बैठता है। इब्राहिम लोदी को 1526 में, जिसे पानीपत का प्रथम युद्ध कहते हैं, पानीपत के प्रथम युद्ध में इसकी क्या हो जाती, पराजित हो जाती बाबर के द्वारा। और यह दिल्ली सल्तनत का एकमात्र ऐसा सुल्तान था जो रणभूमि में या युद्ध स्थल क्षेत्र में मारा गया था। तो ये प्रश्न कई बार पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो दिल्ली सल्तनत के जो तुगलक वंश का जो अंतिम शासक था उसका नाम था नसरत शाह, जिसे नुसरत शाह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नुसरत शाह कहते हैं। जबकि गयासुद्दीन तुगलक जो था वो आपका क्या था? तुगलक वंश का प्रथम या संस्थापक माना जाता है। क्या माना जाता है? तुगलक वंश का संस्थापक माना जाता है। जबकि फिरोज शाह तुगलक दूसरा, मोहम्मद बिन तुगलक जो होता है वो पहला हो, दूसरा शासक होता है, जबकि तुगलक फिरोज शाह तुगलक तृतीय शासक होता है। उसके बाद में अगला प्रश्न है, मध्यकालीन भारतीय राजाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अलाउद्दीन खिलजी ने एक अलग विभाग अलग विभाग जो है दीवान ए दीवान ए आरिज स्थापित किया था। बलबन ने अपने सेना को घोड़ों को दागने की जो पद्धति है उसको प्रारंभ किया था, उसको प्रारंभ किया था बलबन ने। मोहम्मद बिन तुगलक के बाद दिल्ली की गद्दी पर उसके चाचा बैठे थे, ये बात गलत है। फिरोज तुगलक ने गुलामों का एक अलग विभाग दीवान ए बंदगान स्थापित किया था, तो ये बात सही है। कौन सी? ये बात सही है। जबकि मोहम्मद बिन ये भी गलत है। बलबन ने अपने घोड़ों को नहीं, अलाउद्दीन खिलजी ने घोड़े के दागने की प्रथा आरंभ की थी। अलाउद्दीन खिलजी ने दीवान ए आरज की स्थापना नहीं की थी। अगला जो प्रश्न पूछा गया है, चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो आप जानते हैं मंगोल किसके समय पे आक्रमण किया था मंगोलों ने? बलबन के, फिरोज शाह तुगलक, इल्तुतमिश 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 के मोहम्मद बिन तुगलक। तो इल्तुतमिश के समय पे किया था। किसके? इल्तुतमिश के समय पे किया था। Option number C right answer हो जाएगा। चंगेज खां जो था मोहम्मद ए, उसका क्या कहते हैं, जलालुद्दीन मांगबरनी का पीछा करते हुए, जलालुद्दीन मांगबरनी का पीछा करते हुए वो का सिंधु नदी तक आ जाता है। सिंधु नदी के पास वो खड़े होकर रास्ता देखता अपना एक दूत। फिर जलालुद्दीन मांगबरनी जो था वो क्या करता है, वो इसके पास इल्तुतमिश के पास में एक प्रस्ताव मदद के लिए एक अपना दूत भेजता है। लेकिन इल्तुतमिश क्या होता है, होशियारी करता है, उस दूत को मार देता है और उसकी कोई मदद नहीं करता है। उसके बाद में यहाँ पे नासिरुद्दीन कुबाचा और जलालुद्दीन मांगबरनी के बीच में युद्ध होता है, जिसमें क्या होता है, जलालुद्दीन मांगबरनी होता है वो नासिरुद्दीन कुबाचा को पराजित करता है। पराजित करने के बाद वो फिर वापस चला जाता है, जिससे इसका क्या होता है, दिल्ली सल्तनत पे चंगेज खां का खतरा जो होता वो टल जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही रूप में सुमेलित है? कौन सा सही रूप में सुमेलित है? दीवान ए बंदगान तुगलक ने तुगलक वंश में स्थापित सही है। दीवान ए मुस्तफ़ा बलबन नहीं, दीवान ए कोही अलाउद्दीन खिलजी नहीं, दीवान ए अर्ज मोहम्मद ये भी नहीं। तो option number A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया, सल्तनत काल में फवाजिल का अर्थ था अभिजात वर्ग को दिया जाने वाला अतिरिक्त भुगतान या वेतन के बदले में निर्धारित मालगुजारी, इक्तादारों द्वारा सरकारी खजाने में जमा की जाने वाली अधिशेष राशि या कृषकों से ली जाने वाली गैर कानूनी वसूली। तो आप जानते हैं फवाजिल जो था ये इक्तादारों द्वारा सरकारी खजाने में की जाने वाली अधिशेष राशि थी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दिल्ली का सुल्तान जो भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध था, उसका नाम क्या था? तो आप जानते हैं जिसने सबसे ज्यादा नहरों का निर्माण करवाया है, जौनपुर की नहर हो, आगरा की हो, उसका नाम है फिरोज तुगलक। तो option number C right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, अपनी शक्ति को समेकित करने के लिए के बाद भव्य उपाधि धारण की थी, वो कौन सी थी? तूती ए हिंद, कैसर ए हिंद, जिल ए इलाही या दीन ए इलाही। तो कौन सी उपाधि धारण कर थी? तो उसका नाम था बलबन ने जिल्ले ए इलाही की। किसने धारण की थी? बलबन ने। ठीक है, बलबन ने कौन सी जिल्ले ए इलाही की उपाधि धारण की थी? Option number C right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उलूग खां, बलबन का जो बलबन का जो मूल नाम था उसका नाम था उलूग खां। ये कई बार पूछा गया है। निम्नलिखित में से किसने भारत का सबसे पुराना मकबरा नासिरुद्दीन महमूद नासिरुद्दीन महमूद का मकबरा सुल्तानगढ़ी दिल्ली का निर्माण करवाया और मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता होने का गौरव पाया था? तो कौन सा वो दिल्ली सल्तनत का शासक था? उसका नाम था, उसका जो नाम था वो इल्तुतमिश था। कौन था? इल्तुतमिश ने था। इल्तुतमिश ने सुल्तानगढ़ी जिसे दिल्ली में निर्माण करवाया, मकबरा का निर्माण या शैली जन्मदाता भी माना जाता है। दिल्ली सल्तनत इल्तुतमिश द्वारा बनाया गया बनवाया गया अतारकीन का दरवाजा जो कि अकबर के बुलंद दरवाजा का प्रेरणा स्रोत बना, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका नागौर जोधपुर में है, राजस्थान के जोधपुर में है। Option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसने चालीस किसने चालीस तुर्की सरदारों को लेकर तुर्कान ए चहलगानी या चालीसा दल का गठन किया? तो उसका गठन है इल्तुतमिश ने किया था, जबकि इसका पतन जो है बलबन ने किया था, गयासुद्दीन बलबन ने किया था। तो option number B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राज दरबार में बलबन का सर्वप्रमुख प्रतिद्वंदी था? तो बलबन का जो सर्वप्रमुख जो प्रतिद्वंदी जो था वो इमामुद्दीन रहमान था। कौन था? इमामुद्दीन रहमान रहमान था। Option number A right answer हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने चहलगानी या चालीसा दड़ का पूर्णतः सफाया किया था? तो बलबन ने। किसने? बलबन ने। Option number A right answer हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, आज किसने किसके राज्यकाल में लखनौती या बंगाल की राजधानी में तुगरिल खां का विद्रोह और दमन किया था? तो किसने किया था? तो आप जानते हैं किसने किया था, तो किया था बलबन ने। किसने? अलाउ Ghiyasuddin Balban. Option number B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बंगाल के वित्त विभाग दीवान ए विजारत से अलग कर एक पृथक संस्था के रूप में सैन्य विभाग दीवान ए आरिज अर्ज की स्थापना किस का उद्देश्य थी? किसका उद्देश्य थी? आंतरिक विद्रोहों का दमन सही, मंगोल आक्रमणों को रोकना। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? इस ऑप्शन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसने किसने दरबार में किसने राज दरबार में सिजदा मतलब और पाबोस नामक प्रथा को प्रारंभ किया था, जिसे सिजदा था घुटनों पर बैठकर शीश को नवाना, जबकि पाबोस था पांव को चूमना। तो ये बलबन की देन थी। किसकी? बलबन की देन थी। तो option number B right answer हो जाएगा। आज की क्लास का जो लास्ट प्रश्न है, बलबन ने अपने को कुलीन साबित करने के लिए शाहनामा में वर्णित किस प्रसिद्ध तुर्की योद्धा का वंशज होने का दावा किया था? तो उसने जो किसका होने का दावा किया था, किसका होने का उसने दावा किया था? तो आप जानते हैं अफरसियाब का। किसका? अफरसियाब का। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। अभी आप दिल्ली सल्तनत के 50 क्वेश्चंस बचे हुए हैं, वो हम लोग अगली क्लास में डिस्कस कर लेंगे। आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं क्योंकि लाइट नहीं है। मिलता हूं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।